असलाम अलीकों फ्रेंट्स हो आगे था आपका इस यूटूब से आनों जहे के स्टडी मतिरियल में किश्मीर नुची की तरफ से यहां पर एडमिशन नोटिफिकेशन आई है Design Your Own Degree जितने भी 12th past students हैं, चाहे किसी भी स्ट्रीम से हो आर्ट से, मेडिकल से, कामर से, सभी स्टूडंट इसमें इलिजिबल हैं अब यह है कि Design Your Own Degree अब मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट सिस्टम है यहां पर जितने भी जो भी courses हो रहें undergraduate के, सभी ऐसे होने चाहिए अब यह इसको मैं best क्यों बोह रहा हूँ अब पूरा वीडियो इंट तक देखना आपको पूरा समझ आ जाएगा इसमें process क्या selection कैसे होगी सब कुछ डिटेल में समझ जाए देखो किश्मीर इंवर्स्टी की तरफ से यह जो notification आई है Design Your Own Degree इसमें जो भी 12th past students हैं जिनके 60% से जाएदा मार्क से 12th में या फिर किसी category से हैं तो 55% से जाएदा मार्क से हैं वह इसमें एलेजिवाल है फूर सतीमब से लेकर 13 सतीमब तक आप समझ लो Design Your Own Degree का मतलब क्या है यहां पर क्या होगा टोटल तो फूर येर हैं आप समझ यह आठ समिस्टर बनते हैं यह यहां पर undergraduate degree ही है इसको हम B.S mean Bachelor of Science या फिर B.T.E.C. Bachelor of Technology यहां पर बोलते हैं अब वो क्यों बोलते हैं क्या सिस्टम है वो भी समझ लो अब यहां पर क्या होगा जो स्टूर्ट यहां पर select हो जाते हैं उनको यह ऐसा कि यह different programs दिये जाते हैं Applied Science in Technology, Bio यहां पर आ जाता है, Earth and Environment Science आ जाता है Physical, Mathematical Science आ जाता है, Social Science, Arts, Language, Literature, Education, Behavioral Science and Business Study, Visual, Performing Arts, B.T.E.C. with Specialization in AI यह different programs है अब इसमें क्या है आपको वो नहीं यह थेवरी पढ़नी है, बुक उठानी है पढ़नी है, ऐसा बिलकुल नहीं है यहां पर आपको क्या होगा, Practically होगा, यहां पर आपको Skills सिखाए जाएंगे वहां पर आपको टीचर वो आपको Guide करेगा, बाकि सब आपने खुद करना है आपने यहां पर इसके Projects बनाने हैं, बाकि different चीज़ें करनी हैं, पूरा with Skills के साथ क्योंकि Main Study का मतलब यही होता है कि हम Skills सीखें, बढ़ हमें क्या होता है, हमारे डिग्रीज हो जाती है, बढ़ हमें कुछ पता ही नहीं होता हमने पढ़ा क्या तो यहां पर अब क्या होगा, आपको जो आपके पहले दो साल हैं, जिसमें four semester बनते हैं, four semester में आप group discussion करोगे, बैठ के, क्योंकि different stream से students आएंगे, वो अपनी group discussion करेंगे, जब यह चीज़ें देखेंगे, अच्छा applied science and technology है, क्या, इसमें skills उनको सीखने को मिलेंगे, different चीज बढ़ रहा है, अब जैसे कोई ऐसा student होगा, जिसको लगेगा, चलो जी AI best है, वो B.Tech with AI करेगा, किसी को यहां पर applied science अच्छा लगेगा, वो applied science करेगा, चाहे supreme आपकी पीछे कोई भी है, यहां पर आपको मोका दिया जा रहा है, किसी को mathematics अच्छा लगेगा, किसी को social science, किस को arts अच्छा लगेगा, वो उसी में आगे जाएगा, इनको यह ऐसा student है, जिसको physics अच्छा लगेगा, साथ में सुझेगा मुझे music चाहिए, साथ में सुझेगा मुझे arts चाहिए, तो वो उसको यहां पर दिया जाएगा, वो अपने बाकी, जो बाकी 4 semester, 5th, 6th, 7th, 8th semester, उन कि उसके अपनी मर्जी से subject होंगी, उसमें practically किया हुआ है, आगे भी उसको with यहां पर practically skill के साथ सिखाय जाएगा, अब government का कहना है कि यह जो भी students यह degree करेंगे, तो इसमें आप government से एक job लेने वाले नहीं, लोगों को job देने वाले बन सकते हो, क्योंकि यही same degrees जो हैं वो चा होता है, mobile किस पर एगी है, वहां पर उनको सिखाया जाता है start सही, ताकि वो जब degree complete कर तो उनको पूरा पता होता है कि mobile बनता कैसे है, फिर वो अपनी बड़ी-बड़ी companies खोलते है, mobile बनाते है, फिर पूरे यहां पर world में फिलाते है, तो ऐसी चीज़ें चलती है, यहां पर है कि पहली चार समेस्टर में आपने सीखा, सकिल सीखे, कैसे किस छी रीज पसांद बहुना है, फिर आपने उसकी अपनी डिगरी बनाई, जैसा कि किसी को R&D उनको पूरा skill पर यहां पर focus रखना है बाद में भी आपको पूरा skill आपको यहां पर अच्छे तरीके से यहां पर सिखाया जाएगा तो जैसा कि जो student ने पहले सीखा है computer बाद में, computer में वो course कर रहा है तो उसका bachelor degree computer में हो जाएगी जैसा कि बाद में बाद में भागी student जो program जो यहां पर सीजन कर रहा है UPSC या फेर कैस या बागी जो भी जहां पर government job से वो यह student भी दे सकते हैं क्योंकि यह भी इनकी bachelor degree होती है तो जब student जो हैं वो यहां पर अपनी कोई degree अपने क्योंड करते हैं अब यहाँ पर यह चीज तो समझ आगी, आपको design your own degree है क्या, तो यहाँ पर link open रहेगी, आपकी 4 September से लेकर 13 September तक, आप form submit कर सकते हैं, 750 रुपीज इसकी fees होगी, और उसके पद आपका interest exam होगा, interest में आपको यह चीजे पूछी जाएंगी, जन्रल अवेरनेस होगे, बाहर की यह चीजे आप देख सकते हैं, 60 objectives होगे, 60 marks का favor होगा, और यहाँ पर negative marking भी होगी, जो भी students select हो जाएंगे, उनको कश्मी इनवस्टी में campus मिलेगा, मेरे हसाब से इस साल 30 seats हैं, इसमें total, तो जो भी यहाँ पर interested students हैं, तो वो form submit कर सकते हैं, और अगर आपको detail में और चीजें समझनी हैं, पूछनी हैं, आप comment करके यहाँ पर बता सकते हैं,